हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सभी फिट और फाइन होंगे। प्यारे बच्चों, आज की इस वाले वीडियो में ना हम लोग exercise 7a का जो सेवन्थ नंबर का क्वेश्चन है इसे सॉल्व करेंगे। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर ये क्वेश्चन तो आपने पहले ही करा दिया है। तो बिल्कुल जी, पहले मैंने ये जो फोर्थ वाला था ना इसको करा दिया है, लेकिन इस बार अब हम लोग जो नया सीरीज स्टार्ट किए हैं इसमें मैंने जो पिछले बार स्किप क्वेश्चन किए थे ना, यानी कि जिन क्वेश्चन को छोड़ दिया था आपके लिए, आपको सॉल्व करने के लिए, उन क्वेश्चन को मैं फिर से आपको सॉल्व करना सिखा दूंगा। ठीक है, तो इस वीडियो में जैसे हम सेवन्थ वाला बनाएंगे, अगले वीडियो में एट्थ का वन टू और फोर बनाएंगे, क्योंकि पिछले बार मैंने थर्ड वाला बना दिया था। इसी तरीके से हम लोग आगे के जो क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और ये पहला वाला जो हमारा क्वेश्चन है सेवन्थ का, उसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर सिंपली हमको बोला गया है कि ये जो decimals है ना, इनको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो आइए असेंडिंग ऑर्डर में कैसे लिखते हैं मैं आपको कॉपी में समझा देता हूँ। तो देखो ये हमारा क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको ये देखना है कि क्या सभी जो हमारे डेसिमल हैं, क्या वो हमारे लाइक decimals हैं या अनलाइक डेसिमल हैं। अब लाइक और अनलाइक डेसिमल क्या होता है, तो डेसिमल जो है ना उसके बाद डिजिट को आपको देखना है कि यहाँ पर एक डिजिट है तो यहाँ भी एक डिजिट है, लेकिन यहाँ पर तो दो डिजिट हो गया। तो यहाँ आपको क्या करना है, सभी को डबल डिजिट में कन्वर्ट करना है, यानी कि सभी जो डेसिमल है ना, तो डेसिमल के बाद कम से कम दो डिजिट होने चाहिए, क्योंकि हमारे पास जो मैक्सिमम गया है डेसिमल के बाद वो दो डिजिट गया है। यहाँ पर भी देखो दो है, यहाँ भी दो है और यहाँ पर भी दो है, ये दोनों सिंगल बेचारे हैं। तो आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से लिखना है, converting converting into like decimals. ठीक है, हम इसको क्या कर रहे हैं, लाइक डेसिमल में कन्वर्ट कर दे रहे हैं। तो लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करने के एकदम सिंपल सा तरीका है। जैसे देखो ये 5.8 है हमारा ना, तो इसको आप क्या करोगे, यहाँ पर 8 के बाद एक जीरो बढ़ा दोगे। अगर कोई भी डेसिमल वाला नंबर लिखा है तो उसके बाद आप कितना हो जीरो बढ़ा सकते हो, ये आपके ऊपर है। जैसे अगर 8 लिखा है तो 8 के बाद आप जीरो बढ़ा दोगे तो वो 80 नहीं पढ़ाएगा, वो 80 पढ़ाता है डेसिमल के बाद जो पढ़ते हैं हम लोग। और इन दोनों का जो वैल्यू होता है वो सेम होता है, इसमें बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे देखो 5.06 लिखा हुआ है और एक जगह लिखा हुआ है केवल 5.6, तो ये जो होगा ये ज़्यादा होगा, 06 कम होगा। क्यों होगा ये कम और ये ज़्यादा क्यों होगा? क्योंकि हम जानते हैं कि इसमें हम लोग कितना हो जीरो बढ़ा सकते हैं आगे में। तो अगर मैं एक जीरो बढ़ा दूं यहाँ पर तो ये कितना बन गया मेरा, 60 बन गया, लेकिन ये तो 06 ही है। अभी भी यहाँ देखो दो डिजिट है और यहाँ भी दो डिजिट है 5 के बाद, लेकिन ये 06 है और ये एक्चुअल में 60 है। पढ़ते तो हम लोग 0.60 ही है, लेकिन ये 60 हो जा रहा है एक तरह से। तो ये हमारा क्या होगा, ग्रेटर होगा, ये स्मॉलर होगा। उसी तरीके से यहाँ पर देखो 5.8 है और 5.80 है, तो दोनों आपस में इक्वल है। अगर इसके बगल में अगर एक जीरो रखा रहता ना, तब फिर वो 08 पढ़ाता। समझ में आया मेरी बात? तब वो छोटा हो जाता और ये बड़ा हो जाता, लेकिन इस कंडीशन में दोनों इक्वल है, ये ध्यान रखना। इसको मैंने आपको पहले भी समझा दिया है, फिर से समझा देता हूँ कि हम लोग डेसिमल के बाद जब जीरो कितना हो हम लोग आगे बढ़ा सकते हैं। ठीक है, जैसे अगला वाला देखो 7.2 है ना, तो इसको आप 7.20 लिख सकते हो, ये हमारा 5.69 हो जाएगा। उसके बाद हो जाएगा और फिर 5.06 हो जाएगा। अब सिंपल असेंडिंग ऑर्डर मतलब क्या होता है कि छोटे से बड़ा लिखना है। सबसे छोटा नंबर कौन सा है, तो 5 वाला ही छोटा होगा। तो देखो एक 5 वाला यहाँ है, एक यहाँ है और एक यहाँ है। इसमें 5 के बाद कितना है, 80 है, यानी इसको हम लोग 80 पढ़ सकते हैं। ये हमारे यहाँ पर 69 है और यहाँ पर 06 है, तो जाहिर सी बात है ये वाला सबसे छोटा होगा 06 वाला। तो 5.06 is the smaller number. अब इससे ग्रेटर कौन सा है, तो इन दोनों में से आप बताओ कौन सा ग्रेटर होगा। तो देखो 5 पॉइंट के बाद कितना है हमारे पास, 69 है जिसको हम लोग 69 पढ़ते हैं, और ये 80 जिसको हम लोग 80 पढ़ते हैं। तो हमारा 69 होगा इससे बड़ा, तो ये हो जाएगा हमारा 5.69। अब इससे बड़ा यही वाला होगा हमारा 5.80। अब उससे बड़ा हमारे पास कौन सा होगा, तो 7 वाले हो जाएंगे। तो इधर हमारे पास 7 के बाद 20 यानी 20 है, और यहाँ पर एक तरह से 14 आप कर सकते हो। देखो जब रीड करते हैं तब उसको 7.14 ही पढ़ना है, लेकिन आपको समझने के लिए मैं इसको 20 और 14 बता दे रहा हूँ। तो अब हमारा इससे बड़ा कौन सा होगा, 14 होगा, और सबसे बड़ा जो होगा 20 वाला होगा। तो ऐसे करके यहाँ पर लिखो 7.14 और सबसे जो ग्रेटर हमारा वो 7.20 है। तो लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करना जरूरी क्या है ये भी आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि देखो यहाँ पर ये 7.2 दिख रहा था और ये 7.14 14 दिख रहा था, तो लग रहा था कि ये ज़्यादा है, लेकिन एक्चुअल में ज़्यादा ये था, क्योंकि इसमें हम लोग जब जीरो बढ़ाएंगे, अब दोनों को जब हम लोग बराबर करेंगे डेसिमल के बाद नंबर्स को, तब ये 20 बन जाएगा और ये 14 ही रहेगा। इसका मतलब ये सबसे बड़ा है, ये वाला जो नंबर था ना वो भले आपको इससे छोटा दिख रहा था, लेकिन एक्चुअल में बड़ा ये वाला था। ठीक है, तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चन को सॉल्व करना है। पहला वाला हो गया, चलिए जल्दी से अब जो बाकी क्वेश्चन है उनको सॉल्व करते हैं। तो देखो ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, आपको पता ही है, लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पर देखो मैक्सिमम कितना जा रहा है, तो डेसिमल के बाद यहाँ पर भी दो डिजिट है और यहाँ पर भी दो डिजिट है। तो हमको क्या करना है, सभी को डेसिमल के बाद दो डिजिट वाला बनाना है। तो चलो बना लेते हैं। ये जीरो पॉइंट जो सिक्स है तो सिक्स के आगे एक जीरो लगा दो, तो ये दो डिजिट बन गया। उसके बाद ये हमारा सिक्स पॉइंट सिक्स है तो फिर से यहाँ पर एक जीरो लगा दो, ये भी हमारा दो डिजिट बन गया। ये तो पहले से ही दो डिजिट है हमारे पास, सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स है। ठीक है, ये हमारा जो 66.6 है तो डेसिमल के बाद यहाँ पर भी केवल एक ही डिजिट है, तो इसमें भी एक जीरो लगाओ, उसको भी डबल बना दो। और उसके बाद ये लास्ट में हमारे पास 0.06 है, डबल डिजिट पहले से, इसको कुछ नहीं करेंगे। अब इसको जल्दी से कन्वर्ट कर दो, कन्वर्ट यानी कि अरेंज कर दो असेंडिंग ऑर्डर में। तो सबसे छोटा कौन सा होगा, यहाँ पर देखो सिक्स वाला है, सिक्स वाला है, सिक्सटी सिक्स वाला है और जीरो वाला है। तो जाहिर सी बात है जीरो जीरो वाले जो होंगे होल नंबर वही सबसे छोटे होंगे। तो अब इसमें और इसमें सबसे छोटा कौन सा है, तो यहाँ पर देखो ये सिक्सटी आ गया और ये जीरो सिक्स आ गया, तो जीरो सिक्स वाला ही छोटा होगा। तो zero point zero six is the smaller, ये वाला। उससे बड़ा कौन सा है, तो उससे बड़ा ये वाला है जीरो पॉइंट सिक्स जीरो। अब उससे बड़ा कौन सा होगा, तो इन दोनों में से कोई एक होगा, क्योंकि ये दोनों हमारे सिक्स सिक्स वाले हैं, सिक्सटी सिक्स तो बहुत बड़ा हो गया, तो ये दोनों में से कोई एक होगा। तो डेसिमल के बाद वाला को देख लो, तो यहाँ पर डेसिमल के बाद सिक्सटी है और यहाँ पर जीरो सिक्स है, यानी इससे बड़ा ये होगा और इससे फिर बड़ा ये वाला हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स, इससे ग्रेटर हमारे पास सिक्स पॉइंट सिक्स जीरो और लास्ट में सबसे जो ग्रेटर हो जाएगा वो हो जाएगा सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स जीरो। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसे सॉल्व करें।
ये हमारा थर्ड नंबर का क्वेश्चन है। और फोर्थ वाला जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि उसको मैंने एक बार पहले जब बनाया था ना इस चैप्टर का वीडियो, उसमें कंप्लीट करा दिया है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो जरूर देख लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए अब इसको जल्दी से सॉल्व करते हैं। यहाँ पर भी लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। यहाँ भी डेसिमल के बाद सभी में दो दो डिजिट हैं, तो सबसे पहले तो यहाँ पर इसको उतार लेता हूँ मैं सिक्स पॉइंट फाइव फोर। उसके बाद फिर हमारे पास कितना है तो सिक्स पॉइंट फोर फाइव है। उसके बाद कितना है भैया तो सिक्स पॉइंट फोर है। तो हम लोग जानते हैं लाइक में करने के लिए केवल एक जीरो बढ़ाना पड़ेगा, तो ये हमारा डबल डिजिट हो गया डेसिमल के बाद। उसके बाद सिक्स पॉइंट फाइव है तो उसको भी वही कर लो, जीरो बढ़ा लो, और फिर लास्ट में सिक्स पॉइंट जीरो फाइव हो जाएगा। अब देखो सबसे छोटा कौन सा है, तो यहाँ पर हमारे पास सभी में देखो सिक्स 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 है, तो सब तो लगभग इधर से बराबर हैं। हमको क्या करना है, केवल डेसिमल के बाद वाले नंबर को कंपेयर करना है। तो देखो यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है कि जीरो फाइव जो है वो सबसे छोटा है, उससे बड़ा फोर्टी वाला होगा, फिर उससे बड़ा फोर्टी फाइव होगा, फिर उससे बड़ा फिफ्टी और लास्ट में फिफ्टी फोर। सिंपल। तो जल्दी से इसको लिख लो, सिक्स पॉइंट जीरो फाइव सबसे छोटा, उससे बड़ा कौन सा बताया मैंने फोर्टी वाला, तो सिक्स पॉइंट फोर जीरो, फिर उससे बड़ा हमारे पास फोर्टी फाइव वाला तो सिक्स पॉइंट फोर फाइव, उससे बड़ा फिफ्टी वाला तो सिक्स पॉइंट फाइव जीरो, और सबसे बड़ा हमारे पास सिक्स पॉइंट फाइव फोर। ये होता है आपका फाइनल आंसर यहाँ पर कंप्लीट। आई होप आपको अच्छे से एकदम समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में। यहाँ पर जो आगे के क्वेश्चन है ना, उनको भी मैं आपको इसी तरीके से सिंपल मेथड में समझा दूंगा। Thank you.